यहां जीओमेटरी जाने जाने है वो ग्रीक वोर्ट तो का यूज़ किया गया है जी यो का मतलब होता है अर्थ मेंट्री हैंना मैट्र आर्थ में मतलब मेजरा करना ओर्थ में Link में हैं है ना स्वारी जेयोमेटरी में ही शेट बनते हैं ठीक है तो सब का मेजर में तो जिवाटरी के बारे में बहुत सारी मैथेमेटिक्षियंज्स ने अपने विचार दिया है जैसे पाइधागोरस ने पाइधागोरस के प्यूपल प्यूपल मतलब से-से थैल्स ने इन लोगों ने जियोमेट्री से अपने अपने कुछ फॉर्मूलाज बनाए अपने अपने विचार दिया थीक है पर इस lesson में हम यूकलिट की जियोमेट्री के बारे में पढ़ेंगे ठीक है थैल्स की जियोमेट्री भी नहीं और पाइक इस चैपटर में हम यूकलेट की जिवाटरी पढ़ेंगे। उके तो उन ने कुछ डेफिनिशन दी हैं, कुछ एक्जोंस दीए हैं और कुछ पॉस्चिलेट्स दिए हुए हैं। तो इस चैपटर में आपको वही चीज़ें दिखने वाली हैं, पॉस्चिलेट्स, एक्जोम्स, एंड टैफिनिशन्स, ओके, चलिए देखते हैं, तो यूकलिट जो थी, ये भी मैथमेटिशियन थे, हाना, तो यहाँ पर एक बात बताई गई है कि यूकलिट, जो की मैथमेटिशियन, मैथमेटिक्स की टीचर थे, कहाँ पर अलेकजेंड् जो की इजिट में, हाना, तो उनने बहुत सारे जाने माने वर्ट्स को कलेक्ट किया, ठीक है, और अपने पेमस ट्रेटाइस में उन्हें अरेंज किया है, मतलब सारी चीज़ें इधर उधर ते उनने नौलेज कलेक्ट करके, अपने पेमस ट्रेटाइस में अरेंज किया है, जिन्हें elements भी कहा जाता है ठीक है तो elements को Euclid ने 13 chapters में divide किया है और प्रतेक chapter को एक book कहा गया है ठीक है He divided the elements into 13 chapters Each called a book और यह जो books है वो influenced है Whole words understanding of geometry for generation to come किससे प्रभावित है वो world की geometry से तो इस chapter में हम Euclid ने geometry के बारे में क्या क्या चीज़ें इसमें बताई है वो सब हम discuss करेंगे और उसे link करने की कोशिश करेंगी आज की geometry से तो वो आप read करिएगा मैं यहाँ आपको कुछ definitions बताऊ होगी जैसा कि मैंने बताया कि Euclid ने elements कहा है elements को 13 part में divide किया है किया है और हर एक part को sorry हर एक chapter को उनने book कहा है है ना तो book first के elements की book one का elements को उनने 13 chapter में divide किया गया है ठीक है किया है तो वही जो एक एक chapter है वो एक एक book कहला रहा है तो first book का आपको कुछ definitions यहाँ पर दिया गया है ठीक है उसमें 23 definitions हैं पर कुछ definitions आपको यहाँ दिखाई चा रहे हैं देखें a point is that which has no part point जो होता है point जानते ही हैं है ना तो उसका कोई part नहीं होता वो तो सिर्फ एक dot होता है ठीक है a line is breath less length वाकई एक line को हम कितना भी बढ़ा कर सकते हैं है ना line के बारे में बताया गया line की definition है यह कि line is breath less length ठीक है the ends of a line are points line के जो ends होते हैं वो points में होते हैं yes ठीक है a straight line is a line which lies evenly with the points on itself a surface is that which has length and breadth only surface में length and breadth बस होती है सही है the edges of a surface are lines यह भी सही है surface की जो edges होती है वो क्या होती है line ही होती है a plane surface is a surface which lies evenly with the straight line on its cell यह तो कुछ definitions दी हुई है ठीक है फिर आपको कुछ exomes दिये हुए कि जिन जो टृत है जो सच है पर उन्हें हम प्रूफ नहीं कर सकते हैं हाना assumptions के बारे में बताया गया है कि जो की universal truth है हाना लेकिन उसे हम प्रूफ नहीं कर सकते हैं ठीक है तो ऐसे ही assumptions को ने टू टाइस में डिवाइड किया है पहला exomes and दूसर पॉस्चुलेट ठीक है तो पॉस्चुलेट क्या है जो truth है और उसे हम प्रूफ नहीं कर सकते हैं ठीक है और वहीं exomes जो हैं उन्हें हम प्रूफ कर सकते हैं ठीक है तो कुछ exomes यहां दिये हुए हैं things which are equal to the same thing are equal to one another if equals are added to equals the holes are equal if equals are subtracted from equals the remainders are equal okay things which coincide with one another are equal to one another यह देखिए इसे हम प्रूफ कर सकते हैं the hole is greater than the part numbers का यूज़ करके हम इसे प्रूफ कर सकते हैं things which are double of the same things are equal to one another things which are halves of the same things are equal to one another यह exomes दिये हुए है कुछ आपको तो यहां आपको कुछ पॉस्चुलेट भी दिये हुए है सबते पहला देखें आप क्या दिया हुआ है a straight line may be drawn from any one point to any other point okay second exam यह तो exam दिया हुआ है फिर postulate यहां दिया हुआ है a terminated line can be produced indefinitely postulate third आपको यहां दिया हुआ है a circle can be drawn with any center and any radius fourth postulate है आपका all right angles are equal to one another and fifth postulate है आपका if a straight line falling on two straight lines make the anterior angles on the same side of it taken together less than two right angles then the two straight lines if produced indefinitely meet on the side on which the sum of angles is less than two right angles okay तो यह कुछ पॉस्टिलेट्स दिये हुए है हमें and some examples also तो यह आप examples जो है वो solve करने की कोशिश करेंगे okay tomorrow we will start exercise 5.1 आपका झाल झाल